नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको हमारे टीटूरियल मेट चैनल पर क्या आप अपने टिक टक परफाइल को और भी बेहतर बनाना चाहते हैं क्या आप जानना चाहते हैं कि आप बायो और इसर नेम कैसे अपडेट करें तो ए वीडियो आपके लिए है आज मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा कि कैसे आप अपने टीक टक परफाइल को बिल्कुल नए आनदाज में सेट कर सकते हैं तो चलिए विना देरी की वेश शुरू करते हैं तो आई दोस्तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल में टीक टक एप को ओपन कर लें एप ओपन हो जाने के बाद नीचे दाई और परफाइल आइकन पर टैप करें यह आपको आपकी परफाइल पेज पर ले जाएगा जहांसे आप अपने एकाउंट की सेटिंग बदल सकते हैं अब परफाइल पेज पर उपर इडिट परफाइल का विकल पर दिखेगा यहाँ टैप करें इडिट परफाइल पर क्लिक करते ही हमारे सामने हमारे बायू और यूजर नेम को अप्डेट करने का आप्टन खुल जाएगा पहले हम बायू को अप्डेट करेंगे इसके लिए बायू के आप्टन पर किलिक करें और जो भी टेक्स्ट आप अपने बायू में जोड़ना चाहते हैं उसे यहाँ टाइप कर सकते हैं यहाँ आप अपने बारे में कुछ भी खास लिख सकते हैं जैसे आपके साउक, आपके प्रोजेक्ट्स या आपकी बेवसाइड का लिंक जब बायू आप्डेट हो जाए तो सेब पर टैप करना ना भूलें उसके बाद आप बात करते हैं यूजरनेम की जो सबसे खास होता है क्योंकि यही वो नाम है जिसे लोग आपको टिक टक पर पहँचानते हैं इसके लिए यूजरनेम के आप्शन पर जाएं और अपना नया यूजरनेम टाइप करें द्यान रखें कि आपका यूजरनेम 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 होना चाहिए और इसमें कुछ इस्पेसल केरेक्टर्स जैसे एड़ दरेट या हैज का उप्योग नहीं कर सकते हैं जब आप अपना यूजरनेम बदल लें तो सेब पटन पर टैप करें ध्यान दे कि टिक टॉक पर यूजरनेम एक बार बदलने के बाद 30 दिनों तक इसे फिर से नहीं बदल जा सकता अब एक और टिप जो आपके बायो को और भी आगार्शक बना सकती है अगर आप अपने बायो में किलिक करने योग लिंक जोड़ना चाहते हैं तो आपको अपने एकाउंट से बिजनेस एकाउंट में बदलना होगा ये तरीका खास कर उन लोगों के लिए है जो अपने टिक टक परफाइल पर बेवसाइट या अन लिंक देना चाहते हैं आईए देखें कैसे सबसे पहले आपको फिर से अपने परफाइल पर ट्रैप करना है फिर उपर ताइयोर तीन डॉट्स पर किलिक करके सेटिंग में जाएं अब आपको एकाउंट पर ट्रैप करें और स्विज़ टू बिजनेस एकाउंट चुने एक केटेगरी सेलेक्ट करें जो आपके एकाउंट के लिए सही हो जैसे पबलिक फिगर, युजिगेशन या मीडिया एक बार आपका एकाउंट बिजनेस एकाउंट में बदल गया अब इडिट पर जाकर वेबसाइट फिल्ड में अपने लिंक को जोड़ सकते हैं एक लिंक अब आपकी परफाइल के बायों में दिखेगा और लोग इस पर किलिक कर सकते हैं तो दोस्तो ये थे वो आसान स्टेफ जिनसे आप अपने टिक टक परफाइल को एक नई बहचान दे सकते हैं बायों और यूजर नेम को सही तरीके से अपडेट करें और अपने फ्लोवर्स को अपनी परफाइल पर आगारसित करें और हाँ अगर आप और भी टिक टक टिफ सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद